फोकी पॉइंट अपने पास दिया हुआ है प्लस माइनस फाइव और ये C, then the transverse axis is the length of the eight. आपको पता है कि ट्रांसवर्स एक्सिस किसे बोलते हैं, जिसके ऊपर फोकी पॉइंट्स रहते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्स एक्सिस बोलते हैं। देखिएगा हमने जो पहला जो क्वेश्चन सोल्व किया था जिसमें हमने डायग्राम ड्रॉ किया था, तो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ इसको हम क्या बोलते हैं। हमने ये पहले कवर कर लिया है ट्रांस, पहले इसकी थोड़ी सी वृत्त कम करने दो, थोड़ा मोट पतला करो इसको, थिन। तो यहाँ से देखिएगा इसको हम बोलते हैं ट्रांसवर्स एक्सिस, ठीक है जी। ये अब इसकी जो लेंथ है ये देखिएगा कि यहाँ से लेके यहाँ तक की, ये जो यहाँ से लेके क्या, बस मैं तो आपको ऐसे समझा रहा हूँ, वैसे हमने समझ तो पहले भी लिया है, बस आपको यहाँ पे एक नई नई चीज़ आई है तो इसको बोलेंगे। और ये अपने पास कितनी होती है, टू ए होती है इसकी लेंथ, टू ए। और यदि यहाँ पे हमने को क्या पूछेगा, कॉन्जुगेट के बारे में पूछेगा, तो कॉन्जुगेट ये वाला पॉइंट होगा। सपोज यहाँ पे कोई अपना बी होगा और यहाँ पे अपना कोई बी होगा, ठीक है जी। ये अपने पास ए है और यहाँ पे देखिएगा कि ये b comma zero comma b होगा और ये कौन सा होगा, ये माइनस का बी, यहाँ पे आएगा जीरो माइनस का बी यहाँ तक ये। अब ये वाली लेंथ आएगी वो अपने पास क्या होगा, कॉन्जुगेट एक्सिस आएगा। ये अपने को अगले वाले, इससे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में है, ठीक है जी। मैं यहाँ पे इसलिए करा रहा हूँ, इसको कॉन्जुगेट एक्सिस बोलेंगे और इसकी लेंथ भी आप देख लीजिए कितनी होने वाली है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक की है और ये वाली लेंथ होती है टू बी, ये टू बी होती है, ये टू ए होती है, ये वाला कॉन्सेप्ट है। तो चलिएगा अब अपने कहाँ पे चल रहे थे, हम चल रहे थे इस वाले टेंथ वाले क्वेश्चन में। तो टेंथ वाले क्वेश्चन को करते हैं तो हम क्या करते हैं, अपने को जो गिवन है वो देखते हैं। तो पहली तो ये बात है सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन में क्या है कि देखिएगा प्लस माइनस का जीरो फोकी पॉइंट कहाँ पे लाइज करता है, lies on the x axis. तो यहाँ से एक्स एक्सिस पे है, यहाँ पे एक्स एक्सिस पे है दो, देन अपने पास जो स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ पैराबोला होगी क्या होगी, then standard standard form of hyperbola. भाई ये पैराबोला बहुत ही आ रहा है, अपने को ये डिस्कशन करने भी देगा या नहीं दे, करने देगा। तो ये पैराबोला है, ठीक है जी। अब पैराबोला की देखिएगा कि कौन सी एक्स एक्सिस पे है, तो स्टैंडर्ड फॉर्म आती है ये, ये, ये इक्वेशन फर्स्ट है। यहाँ पे आपको देखिएगा किसकी लेंथ दी हुई है, यहाँ पे दिया हुआ आपको ट्रांसवर्स एक्सिस, तो ट्रांसवर्स एक्सिस की लेंथ क्या होती है, टू ए होती है। तो यहाँ से देखिएगा कि गिवन क्या है, कि गिवन है कि length of transverse transverse axis वो कितनी दी हुई है अपने को एट, और ये हम जानते हैं कि ये होती है टू ए। यहाँ पे एट आएगा तो ए की वैल्यू कितनी आएगी फोर, यहाँ तक कितनी आएगी, ए की वैल्यू आएगी फोर। यहाँ तक क्लियर आपको, फोर आएगी, फोर ए मिल गया। अब अपने को क्या चाहिए, बी चाहिए। तो अपने पास देखिएगा कि क्या है कि वी हैव, भाई अपने पास एक क्या बचा हुआ है, सेंट रोलेंस भी तो है फ्रेंडशिप करने में, तो सेंट रोलेंस ये तो वो है ना फ्रेंडशिप कराने वाला है, तो वी हैव, ये तो इनका रिलेश-, रिलेटिव है भाई, तो five plus minus comma zero then C equal to कितना है, फाइव है भाई। तो यहाँ से हम क्या जानते हैं, एक रिलेशन भी जानते हैं, वी नो दैट, यहाँ से रिलेशन क्या जानते हैं, एक अप-, इनका संबंधी है सी स्क्वायर जो ए और बी के अंदर क्या करता है, रिलेशन करता है, ठीक है जी, इनमें फ्रेंडशिप बनवाता है। तो यहाँ से देखिएगा कि सी यानी कि फाइव का whole square equal to A, A कितना है यहाँ पे फोर, फोर का होल स्क्वायर इक्वल प्लस का बी स्क्वायर, और यहाँ से ट्वेंटी फाइव माइनस का sixteen equal to B square. यह है। अब बी आया तो यहाँ पे देखिएगा कि बी कितना है, nine, B square equal to क्या आएगा, नाइन आएगा। अब नाइन आ गया तो यहाँ से ए स्क्वायर की वैल्यू और बी स्क्वायर की पुट करा दो इक्वेशन फर्स्ट में। तो यहाँ से, यहाँ से क्या कराएंगे, we put A square equal to कितना अपने पास sixteen and B square equal to कितना है नाइन। पुट तो values Values in equation first. तो इक्वेशन फर्स्ट कौन सी है अपने पास, एक्स स्क्वायर, नीचे क्या है ए, ए दिया हुआ तो ए की वैल्यू तो आ गई अपने पास सिक्सटीन माइनस का वाई स्क्वायर अपॉन में यहाँ पे देखिएगा कि कितना आएगा नाइन इक्वल टू ये, और ये अपने पास क्या है, दुनिया बोलती है इसको आंसर।